नमस्कार दोस्तों, वर्ष 2022 अब अपने अंतिम चड़नों में हैं, बता दे कि इस साल का अंतिम दिन यानी 31 दिसंबर शनिवार के दिन पढ़ रहा है, कुछ लोगों को इस साल का युपलब्धिया हासिल होंगी, तो वहें कुछ लोगों के लिए इस साल मिला जुला रहेगा कहते हैं, नया साल अपने साथ नई आशाएं और उम्मीद लेकर आता है, ऐसे में साल के आखरी दिन हर कोई कुछ ऐसे उपाय करना चाहता है, जिससे उसके नया साल की शुरुवात अच्छी हो सके, और अधूरी एक्षाएं पूरी हो सके, इसी के साथ बता दे कि साल के आखरी दिन 31 दिसंबर को करने वाले कुछ उपायों के बारे में बताया गया है, तो आज की इस वीडियो में हम आपको उन्ही अच्छुक उपायों के बारे में बताएंगे, तो आई ये जानते हैं, सबसे पहले आपको बता दे जोति शास्त के अनुसार नई साल के शिरु पढ़ रहा है, शास्त्रों में कहा गया है कि मनुष्य के पैरों में शनी देव का वास होता है, इसलिए साल के अंतिम दिन जूते चपलों का दान करना शुब फलदाई माना गया है, इससे शनी देव प्रसन होकर आपनी क्रिपा बरसाते ही, जिसके चलते आपका नया साल जो लोग शनी की साड़े साती या धाया से गुजर रहें, उन्हें साल के आखरी दिन शनी दिन शनी दोश से मुक्ती मिलती है, बता दे कि इस दिन किसी जरुतमन को काले जूते चपलों का दान करना शुब रहता है, आगे आपको बताते चले कि नए साल पर जीवन के तमाम दुखों का नाश करने के लिए 2022 के आखरी दिन शनी वार के दिन शाम के सिमें हनुमान जी के सामने चौमुकी दीपक जलाए, इसकी बाद उनके समक्ष बैटकर ओम अंजनी सुताया नमह मंतरकाज कम से कम 11 से 21 बार जाप करे, कहा जाता है कि इस उपाय को करने से बहुत चम आखरी दिन सूर्यास के बाद किसी ऐसे पीपल के पास जाए जो सुनसानिस्थान पर हो या फिर आप किसी मंदर में स्थित पीपल के पास जाए और वहां पीपल के पीड के नीचे सरसो के तेल का चौमुकी दीपक जलाए, इससे धन, बयभब और यश्च में वृधि होती साथी साथ व्यपार में धनलाब के योग बनते हैं बतादी कि जोतिशास के अनुसार ये उपाय बहुत कर्चमतकारी माना गया है तो दोस्तों अगर आप भी 2023 में शनीदेव की आपार्ख रिपा हासिल करना चाहते हैं तो 2022 के अंतिम दिन इन उपायों को जरूर अपनाए कु नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बैल आइकॉन दबाएं अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर करें चाहती अपनी राए कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताएं धन्यवाद